प्यारे दर्श को अक्सर असी करांदे विच कोई जिन्ह खान पेण़ दिया चीजां बनाओने आते उननू असी रख लेने आ या कोई ऐसा एक्ति हुनदा जिना करच नहीं हुनदा थे उन्हें ओ छीज खानी हुनदीया थे जदो ओ ओनदा तशी उन्हें गर्म करके देने आ तो केड़ियां चीज जाने जिना नो तुसी गर्म नहीं करोंगे तांकि उदे नुकसान सानू बिलकुल नहां पहले ता जड़ी साड़े कराव चाप बन दिया ये जदावी बने ता इनू फ्रेशी पिया करो इनू राख के थोड़ी देर बाद दवारा गर्म करन दे नाल इदे विचले जड़े टैनन पदार थुन दिया ओ जड़े आ वद ज़न दिया ते ओ फिर जड़ों साड़े बनाई जावे उससे पई होई नू गर्म करके किसे नू प्याना तो अड़ेली बिल्कुल भी जड़े ता ओड़े बिल्कुल भी ता ओड़े विचले जड़े पदार्थ होंदे ने तो अनू पुरान शक्ति देने तुसी एक दम तरो ताजा मैसूस कर देओ उड़े फैद भी ठीक नहीं होएगा सो एस गल नू नोट करना है दूसरी चीजा कि करांदे विच चावल जदों असी बनाउने या ता इन्नों फ्रेश फ्रेश नू खा लिया करो या जदों ओ ठंडे हो जाना ता उन्नों फ्रेजच रख दो जे दो चार कंट्या बाद किसे नू देने हैं ता उद दिते जा सकते ने पर उन्नों रात पर ले बार चाड़ देना क्योंकि उदेच एक बैसीलस सीरियस नादा बैक्टीरिया होंदा है जिड़ा के आम करके आदमी ली हानिकारक नहीं होंदा पर जदों ओ पैये रंदे या चालते जदों सी ने दुबारा गर्म कर कि या तो ओक किते न किते जिड़ा एक दुबारा री ग्रो कर सकते है और और ओज़ींख्यार की नुक्सान एक ताजे ताजे खाना और ये तुसी इन्हों थोड़ा होणा थोड़ा फीर घरम भड़े बनतों बाद पर इस उससे विले ही रख दे होतां कि ओ बैक्टीरिया तो फिर तुसी उन्हों सिर्फ एक वारी गर्म करके खा सक देओ वैसे तक कोशिश करो कि इन्हों स्टोर ना करो फ्रीज विच भी ना रखो गर्म गर्म बन देया नूं ही खालो तो सब तो ज़्यादा ठीक होएगा या फिर जी वह आम रूम टेपरेस्टर ते चले गए तो उतना ही खालो ओवी उससे बेड़े एनी के पांच चार छेड आठ दस कंटे आबाद उसी कव विचला सी गर्म नहीं कर दे एज इट इस खाल लेगा तो फिर नुक्सान होएगा बैक्टीरियान ग्रो होन दा मौका मिलेगा तिकी कारण बनेगा फूड पॉइसनिंग दा का जर जंद है पर हर व्यक्ति ते चीज लागो नहीं होंदी सो असी कोशिश नहीं करनी बिमार होन दी असी ठीक रहना है दुझी चीज है कि करांदे विच आलू आलू दे विच जड़ी होंदी है ना कलॉस्टीडियम बाटूलीनम नादा जड़ा पदा आर्थ होंदा है सो असी की करना इना सारियां चीज जांदी की होंदा है कि नेचर चेंज हो जान दी है हर चीज विच कोई नहीं की पदार्थ होंदा है जड़ा सानू फायदे मंद होंदा है बट की होंदा है कि जदों असी उन्हों स्टोर कर लने जा पए रहन दिया चीज ठंडी होगी फि प्रभ गर्म कर ली तक कि होया कि ओह ही चीजां फिर आपनी शेप बदलनादियाने ओ आपनी डीगरेड विच चलियां जादियाने ते फिर सानू क्तें नक्तें नुक्सान कर दिया तो असी आलूगां दी सबजीनू वार वार गर्म नहीं करना नई ता फिर ओही तरीका है कि जदों गर्म बनगी ता उससे विले उनू ठंडी होन ते फ्रेजे विच टोर कर दे होतां के उरे चो चीजां पन पन ही ना ते ज़ा स्टोर करन दे वी नौबत क्यों आवे असी ताजी बनाईएं ते ताजी ताजी खाके परां करिए असी ए रिस्क लईए ही क्यों इसे तरी जाएगा और नाइट राइट दे विच आ जाएगा और उस तो अग्गे भी अपनी चेंजेज ले सकता कोई ता फिर नुक्सान करेगा ता करना किया है तुसी पालक दी सबजी नू बनाऊना है तो अडेली बड़ी फाइदे मांदा तुसी बनाओ ते उससे विले उनू ख अगली चीज है कि मश्रूम दी सबजी करा विच बन दीया ते मश्रूम नू भी तुसी ओदे पेच जड़ा प्रोटीन होंदा है ओ जदों तुसी वार वार गर्म करने हो तो डी ग्रेड हो जानदा ते तो अड़नू फाइदे दी था ते नुक्सान कर सकदा फूड पॉड ज़निंग कर सकदा उल्टिंगां दस्त लग सकदे ने पेट दर्ध हो सकदा ता मश्रूम दी सबजीनू भी वार वार गर्म करना बंद करो बनाओ तो उसनू खाओ इना चीज़ां दासी जरूर त्यां रखना है अगली जड़ी चीज है कि कुकिंग आयल जड़े साड़े क अगर तुसी पए होए बचे होए तेल नूँ वार वार गर्म करोगे मानलो तुसी कर्च पकोड़े बनाओ ने या आज बनाले ते फिर बचाके रखेला फिर फिर दुज्य दिन पंजवें दिन दसवें दिन बनाओगे ता ओ जड़ा है तेल ट्रांस्पैंट विच चेंज होए गा ओ ट्रांस्पैंट समझो की होंदा रांस्पैट ओछीज है जिड़ी साड़ी जाके नाडिएं विच जम दिया थे हांट दिया बीमारिया दा कारन बन दिया ते फिर साड़ी स्टैंट बाईपास पेंदा होंदा है सफिर आपप की करना असी तेल नूँ कट यूज करना और ये करना तलना चीज़नों ता बस उन्हा की पाऊ जड़ा तुसी समापती ते लाए जाओ उन्हों स्टोर करके तुसी बिल्कुल नहीं रखोगे और एक चीज़ है कि जड़े नौन वैज खान देने और चिकन भी जड़ा है वार वार गर्म ना करना क्योंकि ओधे व फूड प्वाइजनिंग कर सक देया सो इन्हा गलांदा सी त्यान करना है बस पत्तेदार सबजियां त्यान रखो पत्तेदार सबजियां नौन वार वार गर्म नहीं करना बनावना है ते खाना दुज्जा तुसी चवड़ां दी गल किती है आसी चौल जड़े ने वार वा थो क्याए ने खालो ते कम ने बिढो फिर दोड़ा आलों रर रम गर्म करके उसी नहीं खावा नी राली यहार यहार करना जदो करना तोनों फिनिश कर दो ता तो अडेली ठीक होएगा इना चीज़ जानों सी सीरियस सी लवांगे ते फिर कदे भी बिमार नहीं होंगे वीडियो नो तुस्य आंट तक देखिया तो अड़ा बहुत बहुत तर्दा यह पेन आफ आइल बड़े कमदा है उनना लो और लिम पेन बहुत ज़ादा है इस शूमंतर कर दें दा लोंदा सारी अराम कर दा है ट्राइ करके देखो दूसरा स्रीज दे विच कोई भी दर्दा जिते मर्जी नो परियो करो लोंदा तरीका है कि नो चंगी तरा जिड़ा है हिलाके परियो करना है और दो थामाते सिर द आरे नमबर थे और ओदा सक्रीन शाट और अपना ड्रेस पे जो बाई पोस्ट वाडे कर पहुंचेगा कीमत सिर्फ दो सर पया समेत डा खर्चा